हेलो गुड मॉर्निंग साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel C D P queen Himanshi ma'am पर। आप मेरे साथ कर रहे हैं अपनी CTET सेकंड पेपर के लिए सामाजिक विज्ञान की क्लासेस। तो पहला क्वेश्चन है, सामाजिक विज्ञान की कक्षा में अवधारणाओं को स्पष्ट करते समय जब एक शिक्षक व्यक्तिगत अनुभव का प्रयोग करता है तो वह किस प्रकार से करता है, आपको बताना है। पहला ऑप्शन है पाठ को भागीदार बनाने वाला बनाता है। दूसरा है कि शिक्षार्थियों की ऊर्जा का सारणीकरण करता है। तीसरा है उनकी स्थानीय वास्तविकता को वैश्विक संदर्भों के साथ जोड़ने की योग्यता को बढ़ावा देता है। चौथा ऑप्शन है शिक्षार्थियों में भाषिक और सांस्कृतिक विविधता का ध्यान करता है। तो आपको बताना है क्वेश्चन नंबर वन, सामाजिक विज्ञान की कक्षा में अवधारणाओं को स्पष्ट करते समय जब एक शिक्षक व्यक्तिगत अनुभव का प्रयोग करता है तो वो क्या करता है। सभी लोग इसका आंसर करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन का बताइए क्या हो जाएगा। तो इसका आएगा ऑप्शन नंबर सी, क्या हो जाएगा, उनकी स्थानीय वास्तविकता को वैश्विक संदर्भों के साथ जोड़ने में योग्यता को बढ़ावा देता है, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, सामाजिक विज्ञान में परियोजना कार्य उपयोगी होते हैं। आपको बताना है कि सामाजिक विज्ञान में परियोजना कार्य किस प्रकार से उपयोगी होते हैं। यहाँ पर चार कूट दिए गए हैं, तो आप एक बार पढ़िए और बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। पहला ऑप्शन है, यानी कि पहला कूट है विषय आधारित कार्यों में। दूसरा है यदि उनमें संग्रहण संग्रहण और विश्लेषण नहीं करना हो। तीसरा कूट है यदि पाठ्य सामग्री के अंतर्गत संदर्भों पर आधारित हो। चौथा कूट है कक्षा अथवा घर पर समूहों में कार्य करने के लिए। तो आपको बताना है कि उपयुक्त विकल्पों में से कौन से दो विकल्प सही हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर दो का एक बार सभी लोग आंसर करेंगे। तो इसका आएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पहला और चौथा इसमें सही है। कौन कौन से सही है, पहला और चौथा, ये दो सही हो जाएंगे। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, सामाजिक विज्ञान की किसी कक्षा में निम्नलिखित में से कौन सा तरीका यह समझने के लिए उपयुक्त है कि ग्रामीण क्षेत्र में सार्वजनिक और खुले स्थान तेजी से लुप्त हो रहे हैं। तो आपको बताना है कि सामाजिक विज्ञान की किसी कक्षा में निम्नलिखित में से कौन सा तरीका यह समझने के लिए उपयुक्त होगा कि ग्रामीण क्षेत्रों में सार्वजनिक और खुले स्थान तेजी के साथ में लुप्त हो रहे हैं या फिर खत्म हो रहे हैं। पहला ऑप्शन दिया गया है कंप्यूटरों की सहायता से प्रस्तुति करना। दूसरा ऑप्शन है निर्धारित पाठ्य सामग्री के आधार पर परिचर्या या फिर सर्वेक्षण परियोजना या फिर विषय पर समूह में चर्चा। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन ऐसा ऑप्शन है कि जिससे हमें यह पता चल सकता है कि ग्रामीण क्षेत्रों में सार्वजनिक या फिर खुले हुए स्थान तेज़ी के साथ में कम हो रहे हैं या फिर लुप्त हो रहे हैं। तो सभी लोग इसका आंसर करेंगे एक बार। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ये हमें तब पता चल सकता है जब हम किसी चीज़ के बारे में सर्वेक्षण करें या फिर सर्वे करेंगे, सर्वेक्षण परियोजना चलाएंगे, तब हमें पता चलेगा कि ग्रामीण क्षेत्रों में जो सार्वजनिक क्षेत्र हैं वो काफ़ी तेज़ी के साथ में विलुप्त हो रहे हैं या फिर गायब हो रहे हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी विधि सामाजिक विज्ञान कक्षा में शिक्षार्थियों पर बिताए गए समय को बढ़ाने के लिए सर्वोत्तम है? तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन हो जाएगा। पहला है सप्ताह में तीन बार गृह कार्य देना। दूसरा है नए विषयों पर उन पर चर्चा करने से पहले सभी शिक्षार्थियों को अलग अलग परियोजना देना। तीसरा है रुचि बनाए रखने हेतु तो दिए जा रहे व्याख्यान में अधिक से अधिक नई सामग्री रखना। चौथा ऑप्शन है ठीक पाठ्य योजना व प्रत्येक गतिविधि के लिए नियत समय का पालन करना। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा ऑप्शन हो जाएगा। सभी लोग बताइए एक बार। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, नए विषयों पर उन पर चर्चा करने से पहले सभी शिक्षार्थियों को अलग अलग परियोजना देना, ये इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है कि एक छात्रा भारतीय सैनिकों द्वारा, एक छात्रा है वो भारतीय सैनिकों द्वारा कारगिल युद्ध में झेली कठिनाइयों के विषय में उत्सुक है। वह कुछ सैनिकों का इंटरव्यू लेती है जिन्होंने इस युद्ध में हिस्सा लिया था। इस सैनिक को निम्नलिखित में से क्या माना जा सकता है? पहला यानी कि गौण स्रोत, प्राथमिक स्रोत, वास्तविक बयान करने वाले या फिर आंतरिक स्रोत। तो बताइए उस सैनिक को इनमें से क्या माना जाएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच का सभी लोग आंसर करेंगे एक बार। जितने लोग हमारे साथ में नए जुड़ रहे हैं वो लोग चैनल को Subscribe कर लें एक बार अपनी CTET की सभी क्लासों के लिए। और जो लोग जुड़े हैं हमारे साथ में वो लोग एक बार क्लास को लाइक कर लेंगे और वीडियो को सभी के पास में शेयर कर दीजिए एक बार सभी लोग मिलकर के, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ लीजिए इस क्लास में। तो इसका बताइए क्या हो जाएगा। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कैसा स्रोत है वो? प्राथमिक स्रोत। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि एक सामाजिक विज्ञान कक्षा में शिक्षार्थी यह चर्चा आरंभ करते हैं कि विद्यालय के निकट मोबाइल टावर लगना चाहिए कि नहीं। एक छात्रा कहती है कि टावर से निकलने वाला विकिरण छात्राओं को बीमार देगा। एक और छात्रा कहती है कि उसने समाचारों में सुना है कि मोबाइल टावर मनुष्यों को बीमार नहीं करते हैं। एक शिक्षिका के नाते आप क्या जवाब देंगे या फिर आप क्या करेंगे? पहला ऑप्शन है कि छात्राओं को स्थानीय प्रशासन के कार्यालय के बाहर धारणा देने के लिए प्रोत्साहित करेंगे। दूसरा है छात्राओं को इस स्थिति पर साक्ष्य एकत्रित करने के लिए अभिप्रेरित करेंगे जिससे वह स्थिति का वस्तुनिष्ठ आकलन करें। और तीसरा ऑप्शन है इस विषय पर चर्चा में एक संरचनात्मक बहस का आयोजन कराएंगे या फिर कक्षा में इस स्थिति को जानने के लिए विपक्ष में पक्ष और विपक्ष में चुनाव करवाएंगे। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। जो छात्र आपस में बात कर रहे हैं कि मोबाइल टावर लगना चाहिए कि नहीं लगना चाहिए, इससे क्या लाभ है या फिर कोई हानि है कि नहीं है, तो इसके लिए आपको बताना है इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा।
सभी लोग एक बार आंसर करेंगे इसका। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी क्या कह रहा है कि छात्राओं को इस स्थिति पर साक्ष्य एकत्रित करने के लिए अभिप्रेरित करना चाहिए जिससे कि वह स्थिति का वस्तुनिष्ठ आकलन कर सकें, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक सामाजिक विज्ञान की शिक्षिका द्वारा कक्षा में प्रभावशील होने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी विधि उपयोग में लाई जानी चाहिए? पहला ऑप्शन है विचारोत्तेजक व रुचिपूर्ण गतिविधियों द्वारा शिक्षार्थियों का विषय के प्रति आकर्षण बढ़ाना। दूसरा है प्रत्येक सोमवार को परीक्षा लेकर छात्राओं का ज्ञानवर्धन करना। तीसरा है धीरे धीरे सीखने वाले शिक्षार्थियों के विश्वास को बढ़ाने हेतु ढीले ढंग से ग्रेड्स देना, या फिर माता पिता को बच्चों की शिक्षा में सम्मिलित करने हेतु गृह परियोजना देना। तो आपको बताना है कि आप अगर आप सामाजिक विज्ञान की शिक्षिका हैं तो फिर प्रभावशील होने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी विधि उपयोग में लाई जानी चाहिए। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक है विचारोत्तेजक व रुचिपूर्ण गतिविधियों द्वारा शिक्षार्थियों का विषय के प्रति आकर्षण बढ़ाना। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, सामाजिक विज्ञान में परिणाम आधारित शिक्षार्थी अधिगम मॉडल निम्नलिखित में से किस पर प्राथमिक तौर पर केंद्रित होगा? पहला ऑप्शन है समूह गतिविधियां, भ्रमण एवं संकलित परीक्षाएं। दूसरा ऑप्शन है कक्षा में पाठ्यक्रम का पूर्ण अध्ययन करवाना, सूचना आधारित शिक्षण व संकलित आकलन। तीसरा ऑप्शन है अधिगम उद्देश्य, अधिगम गतिविधियां, रचनात्मक व संकलित आकलन। और चौथा ऑप्शन है शिक्षा उद्देश्य, नई शिक्षण पद्धतियां, बोर्ड परीक्षा। तो आप बताइए कि सामाजिक विज्ञान में परिणाम आधारित शिक्षार्थी अधिगम मॉडल निम्नलिखित में से किस पर प्राथमिक तौर पर केंद्रित होगा? आपको बताना है कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसमें। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी सही है, अधिगम उद्देश्य, अधिगम गतिविधियां, रचनात्मक व संकलित आकलन, यानी ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। आपके सामाजिक विज्ञान के जो पेडागोजी के क्वेश्चंस आते हैं वो थोड़े बड़े आते हैं और अगर आपने नहीं पढ़ी है सही से तो आपको दिक्कत हो सकती है। तो आप लगातार बने रहिए हमारी क्लासों में और आपकी प्रैक्टिस बहुत ही अच्छी तरीके से हो जाएगी। यहाँ पर देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि प्रकरण अध्ययन अधिगम अन्य रूप से केंद्रित होता है। पहला है परिभाषाओं से बचना, दूसरा है बच्चों को उनके स्वयं के अनुभवों द्वारा सिखाना, तीसरा है बच्चों को उच्च शिक्षा हेतु कानून की पढ़ाई जिसमें केस स्टडीज होती हैं के लिए तैयार करना, तीसरा दिया है शिक्षार्थियों में सुनिश्चित प्रतिक्रिया की प्रवृत्ति को प्रोत्साहित करना। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। इसका आंसर करेंगे सभी लोग।
तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा इसमें? बच्चों को उनके स्वयं के अनुभवों द्वारा सिखाना, ये इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, सामाजिक विज्ञान में शैक्षणिक भ्रमण का मूल उद्देश्य है। पहला ऑप्शन है शिक्षार्थी के लिए प्रत्यक्ष अनुभव, दूसरा है सामाजिकरण को बढ़ावा देना, तीसरा है टीम भावना, चौथा है बच्चों की ऊर्जा प्रणालीबद्ध करना। तो बताइए सामाजिक विज्ञान में शैक्षणिक भ्रमण का मूल उद्देश्य क्या हो जाएगा? सभी लोग इसका आंसर करेंगे एक बार, सभी लोग आंसर कीजिए इसका। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। क्या हो जाएगा? शिक्षार्थी के लिए प्रत्यक्ष अनुभव, इसका बिल्कुल सही आंसर है यही वाला ऑप्शन नंबर वन। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि शिक्षार्थियों की आत्मगरिमा को बढ़ाने के लिए, शिक्षार्थियों को प्रोत्साहित करने के लिए निम्नलिखित में से क्या करना चाहिए? तो आपको आंसर देना है। पहला ऑप्शन दिया है चर्चा और वाद विवाद में हिस्सा लेने के लिए प्रोत्साहित करना, दूसरा है सफल कहानियाँ सुनाना जैसे स्टीफन हॉकिंस एक अशक्त व्यक्ति लेकिन महान भौतिक वैज्ञानिक आदि उदाहरणों का मूल्यांकन करने का प्रयास करना, दूसरा है मतलब तीसरा ऑप्शन है समान स्तर पर उपलब्धि पाने वाले समवयस्कों के साथ यथासंभव अंतःक्रिया करना, और तीसरा है उन क्षेत्रों में अपनी दक्षता का संवर्धन करने के अवसर देना जिसमें वे प्राकृतिक रूप से कुछ करने को तैयार हैं। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन ऐसा है जिससे शिक्षार्थियों की आत्मगरिमा को बढ़ाने के लिए, शिक्षार्थियों को प्रोत्साहित करने के लिए कुछ किया जा सके? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। इसमें चर्चा और वाद विवाद में हिस्सा लेने के लिए प्रोत्साहित करेंगे हम विद्यार्थियों को। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, कौन सा सामाजिक विज्ञान का तकनीक कौशल नहीं है? आपको बताना है इनमें से कौन सा सामाजिक विज्ञान का तकनीक कौशल नहीं है। पहला ऑप्शन है शोधनीय प्रश्न, दूसरा है कहानी कथन, तीसरा है प्रबलन और चौथा है उद्धरण। तो बताइए कौन सा सामाजिक विज्ञान का तकनीक कौशल नहीं है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्या हो जाएगा? प्रबलन जो है वो सामाजिक विज्ञान का तकनीक कौशल नहीं है, बाकी शोधनीय, कहानी कथन और ये उद्धरण ये सब सामाजिक विज्ञान के तकनीक या कौशल हैं। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, मौसमी उपकरणों के द्वारा मौसम संबंधी सूचनाएं एकत्र करना किसका उदाहरण है? आपको बताना है। मौसमी उपकरणों के द्वारा मौसम संबंधी सूचनाएं एकत्र करना उदाहरण है। पहला है प्राथमिक आंकड़ों का, दूसरा है द्वितीयक आंकड़ों का, तीसरा है तृतीयक आंकड़ों का, चौथा है विधागत आंकड़ों का। तो आपको बताना है कि किसका उदाहरण है।
सभी लोग आंसर करेंगे। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, क्या हो जाएगा? प्राथमिक आंकड़ों का उदाहरण है। किसका है? प्राथमिक आंकड़ों का उदाहरण हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। सामाजिक विज्ञान के किसी शिक्षक के लिए कक्षा में हाल ही में हुई चर्चा में कौन सा तथ्य सर्वाधिक ध्यान देने योग्य है? पहला ऑप्शन है विद्यार्थी सीधे ही अपने सह विद्यार्थियों से प्रश्न करने लगे थे। दूसरा है विद्यार्थियों ने अपने सह विद्यार्थियों को बीच में ही टोकना शुरू कर दिया था। तीसरा है कोई भी विद्यार्थी दूसरे विद्यार्थियों से पूर्ण रूपेण सहमत नहीं था। तीसरा है विद्यार्थियों ने सह विद्यार्थियों की बात सुनने से बिल्कुल मना कर दिया था। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? कोई भी विद्यार्थी दूसरे विद्यार्थी से पूर्ण रूपेण सहमत नहीं था। तो इस चीज़ को सर्वाधिक ध्यान देने योग्य हो जाएगा ये कि आपस में कोई भी विद्यार्थी पूर्ण रूप से एक दूसरे की बात से सहमत नहीं था। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है 12 अगस्त 1765 को बंगाल के दीवान के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? सभी लोग इसका आंसर करेंगे एक बार। 12 अगस्त 1765 को बंगाल के दीवान के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्या हो जाएगा? रॉबर्ट क्लाइव को नियुक्त किया गया था 12 अगस्त 1765 को बंगाल के दीवान के रूप में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। स्थायी बंदोबस्त में राजस्व एकत्र करने का प्रभार डॉट डॉट को दिया गया था। आपको बताना है कि स्थायी बंदोबस्त में राजस्व एकत्र करने का प्रभार किसको दिया गया था? ग्राम प्रधान, राजा और तालुकदार, किसान या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्या हो जाएगा? राजा और तालुकदार को स्थायी बंदोबस्त में राजस्व एकत्र करने का प्रभार दिया गया था। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, स्थायी बंदोबस्त प्रस्तावित करने में, स्थायी बंदोबस्त प्रस्तावित करने के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? आपको बताना है कि जब स्थायी बंदोबस्त प्रस्तावित किया गया था उस समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो इसका आंसर कीजिए सभी लोग एक बार। क्वेश्चन नंबर तीन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कौन था? Charles Cornwallis. Option number D बिल्कुल सही आंसर है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि दिए गए संकेतों से बंदोबस्त की पहचान कीजिए। संकेत है होल्ट मैकंजी ने इस प्रणाली को पहली बार आजमाया था। दूसरा है राजस्व एकत्र करने का दायित्व ग्राम प्रधान को स्थानांतरित कर दिया गया था। तो आप बताइए कि इनमें से वो कौन सी बंदोबस्त प्रणाली हो जाएगी। सभी लोग आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर चार का। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्या हो जाएगा? महलवाड़ी बंदोबस्त थी ये, जिसमें होल्ट मैकेंजी ने इस प्रणाली को पहली बार आजमाया था और राजस्व एकत्र करने का दायित्व इसमें ग्राम प्रधानों को दिया गया था। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है रैयतवाड़ी बंदोबस्त में रैयत किसे कहा जाता था? आपको बताना है रैयतवाड़ी बंदोबस्त में रैयत किसे कहा जाता था। पहला है ग्राम प्रधान, दूसरा है राजा और तालुकदार, और तीसरा है किसान, चौथा है जमींदार। तो आपको बताना है कि रैयतवाड़ी बंदोबस्त में रैयत किसे कहा जाता था। क्वेश्चन नंबर पाँच का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्या हो जाएगा? रैयत किसे कहते थे हम? किसान को कहा जाता था रैयत। किसे? किसानों को कहा जाता था रैयत, याद रखना इसको।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, टीपू सुल्तान के क्षेत्रों में रैयतवाड़ी प्रणाली को पहले छोटे स्तर पर शुरू किसने किया था? तो बताइए कि टीपू सुल्तान के क्षेत्रों में रैयतवाड़ी जो प्रणाली थी उसको पहले छोटे स्तर पर किसने शुरू किया था? इसका बताइए क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छः का हो जाएगा option number C, Alexander Read ने शुरू किया था। किसने शुरू किया था? अलेक्जेंडर रीड ने शुरू किया था। देखते हैं आगे, बंगाल, बिहार और उड़ीसा क्षेत्र में किस बंदोबस्त का प्रयोग किया गया था? आपको बताना है कि बंगाल, बिहार और उड़ीसा क्षेत्र में किस बंदोबस्त का उपयोग किया गया था। क्वेश्चन नंबर सात का बताइए क्या हो जाएगा इसमें। बंगाल, बिहार, उड़ीसा साइड में किया गया था स्थायी बंदोबस्त। क्या किया गया था? स्थायी बंदोबस्त का उपयोग किया गया था। देखते हैं आगे। आगे है स्थायी बंदोबस्त कहाँ था? बंगाल, बिहार और उड़ीसा में। महलवारी कहाँ पर था? उत्तर पश्चिमी, उत्तर पश्चिमी यानी गुजरात, राजस्थान इस साइड में था महलवाड़ी बंदोबस्त। और रैयतवाड़ी बंदोबस्त किधर था? दक्षिण भारत के क्षेत्र में था रैयतवाड़ी। दक्षिण भारत का मतलब इधर हो गया मद्रास, कर्नाटक, तमिलनाडु की साइड में, तो इधर था रैयतवाड़ी बंदोबस्त। आगे देखते हैं, बोर्ड का पौधा उपयोग कहाँ और क्यों किया गया था? आपको बताना है कि बोर्ड का पौधा का उपयोग कहाँ और क्यों किया गया था। पहला ऑप्शन है एशिया में औषधीय उद्देश्य के लिए, दूसरा है यूरोप में नीले और बैंगनी रंग के लिए, तीसरा है अफ्रीका में भोजन के लिए, चौथा है भारत में इंडिगो के लिए। तो आपको बताना है कि बोर्ड का पौधा उपयोग कहाँ और क्यों किया गया था। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्या हो जाएगा? यूरोप में नीले और बैंगनी रंग के लिए बोर्ड के पौधे का प्रयोग किया गया था। कहाँ किया गया था? यूरोप में नीले और बैंगनी रंग के लिए बोर्ड का पौधा का प्रयोग किया गया था। आगे देखते हैं, सूरत के सूरत के बारे में किसने लिखा है कि विभिन्न देशों के औसतन सौ जहाज़ों को किसी भी समय इस बंदरगाह पर लंगर डालकर जहाज ठहराए जा सकते हैं? तो बताइए किसने लिखा है ये? सभी लोग इसका आंसर करेंगे एक बार। क्वेश्चन नंबर नौ का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। किसने लिखा था? ओविंगटन ने लिखा था। ये किसने लिखा था? ओविंगटन, यानी ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। एक बार सभी लोग इस क्लास को लाइक कर लेंगे और सभी के पास में शेयर कर दीजिए। जितने साथी लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं वो लोग चैनल को Subscribe कर लेंगे। फिर देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है, निम्न वर्णों में से कौन यज्ञ कर सकता था? आपको बताना है इनमें से यज्ञ कौन कर सकता था। क्या वो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र चारों कर सकते थे, या फिर इनमें से ऐसे कौन कौन से लोग थे जिनको यज्ञ करने की परमिशन थी?
तो इसका आएगा ऑप्शन नंबर बी। कौन थे वो? केवल पहला, दूसरा और तीसरा, यानी कि ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य ही यज्ञ यज्ञ कर सकते थे, शूद्र को यज्ञ करने की परमिशन नहीं थी। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, वर्ण क्या है? आपको बताना है कि वर्ण क्या थे, जो ये बनाई गई थी वर्ण व्यवस्था वो, वो क्या थी? वैदिक पुस्तकों का संग्रह, लोगों के विभिन्न समूह, विभिन्न प्रकार के कुम्हारों का संग्रह या फिर बंदरों का प्रकार। तो आपको बताना है कि वर्ण क्या थे। तो इसका है ऑप्शन नंबर बी, वर्ण क्या थे? लोगों के विभिन्न समूह थे वर्ण, जो अलग अलग बटे हुए थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र में। आगे देखते हैं, किन लोगों को अछूत के रूप में वर्गीकृत किया गया था? आपको बताना है किन लोगों को अछूत के रूप में वर्गीकृत किया गया था। पहला ऑप्शन है शिल्पकार, शिकारी तथा संग्रह करने वाले। दूसरा है मजदूर, व्यापारी और मछली पकड़ने वाले लोग। तीसरा है शिल्पकार, पुजारी और चरवाहे लोग। चौथा ऑप्शन है किसान, चरवाहे और व्यापारी। तो आपको बताना है कि इनमें से किसको अछूत वर्ग में वर्गीकृत किया गया था। बताइए इसमें क्या हो जाएगा। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा? शिल्पकार, शिकारी तथा संग्रह करने वालों को अछूत के रूप में वर्गीकृत किया गया था। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या महाजनपद के राजाओं के बारे में गलत है? तो बताइए इनमें से ऐसी कौन सी बात है जो महाजनपद के राजाओं के बारे में गलत है। पहला ऑप्शन है उनकी राजधानी वाले शहरों की किलेबंदी की गई। दूसरा है उनकी बड़ी सेनाएं थी। तीसरा है वे सेनाओं को बनाए रखने के लिए कभी कभार मिलने वाले उपहार पर निर्भर रहते थे। और चौथा है उनमें से एक उदाहरण बिंबिसार है। तो बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन गलत है। सभी लोग आंसर करेंगे इसमें। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वे सेनाओं को बनाए रखने के लिए कभी कभार मिलने वाले उपहार पर निर्भर रहते थे। ये इसका गलत आंसर है, बाकी के बाकी सही है, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला। अगला क्वेश्चन है, मगध से होकर कौन सी नदियां बहती थीं? आपको बताना है मगध से होकर कौन सी नदियां बहती थी। गंगा, सोन और ताप्ती में ऐसी कौन सी नदी हैं जो मगध से होकर के बहती थीं? मगध से होकर कौन सी नदियां बहती थीं? तो मगध से होकर बहती थी गंगा और सोन नदी, यानी ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही है। इसमें कौन कौन सी बहती थी? गंगा और सोन नदी बहती थी मगध में, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान पटना को किस नाम से जाना जाता है? आपको बताना है कि वर्तमान में जो पटना है इसको और किस नाम से भी जाना जाता था। जो पटना है इसको और किस नाम से जाना जाता था आपको बताना है। पहला ऑप्शन है राजगृह, दूसरा है पाटलिपुत्र, तीसरा है कौशाम्बी, चौथा है अंग।
तो बताइए पटना को और किस नाम से जाना जाता था? इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्या हो जाएगा? पटना को जाना जाता था पाटलिपुत्र के नाम से। तो आप लोग एक बार बताएंगे सभी लोग कमेंट बॉक्स में कि आज की आपको हमारी क्लास कैसी लगी। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो सभी लोग क्लास को लाइक कर लेंगे और जितने साथी लोग नए जुड़े हैं वो लोग चैनल को Subscribe कर लीजिए अपनी बेहतरीन क्लासों के लिए, और एक बार इस वीडियो को सभी के पास में शेयर कर दीजिए। फिलहाल अभी के लिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आप अपनी तैयारी को लगातार जारी रखिए और बहुत ही अच्छे तरीके से करते रहिए, क्योंकि आपका एग्जाम बिल्कुल पास में आ चुका है। Bye bye.